नमस्का, पूरब टैंस की पेशकश आज के फटाफट ताजा समचार में आपका स्वागत है। आरंविक इस्तर पर रोकने में नाकाम साबित हुआ है। पहले इन सुविधाओं को करदाता के साथ साधा नहीं किया जाता था। इस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चली। इसे विश्व के साथ अश्चोर्यों में शामिल ताजमाल इस्ति संगमर्कमर की मुख्य कबर की रेलिंग भी टूड़ गई। इसके लावा एक अन हिस्से में भी नुकसान की कबर है। उच्च अधिकारी इसकी जाज कर रहे हैं। मुख्यमंत्री उपेश बगेल ने राज्य के लगू द्योगों में उत्पादी संमंक्रियों के विप्णन को प्रोसाहन देने के लिए सभी विभागों द्वारक क्रय की जाने वाली संमंक्रियों की सुची उद्योग विभाग CSIDC को तकाल उपलब्द कराने तता CSIDC को श फागो द्वारा उनका नीमित प्रह किया जाता है कि उन सभी बस्तूर के आपूर्ती राज में निर्मातक कंपनियों के अधिक्पित वित्तरकों के माध्यम से ही की जाये जिसे राज में विवसाइग दत्युरिदियों को पढ़ावा मिले और राज को GST की शतिभी न विमानों के लिए भी परिशानी पैदा कर दी है ये टिटी दल एरपोर्ट पर भी धावा बोल रहे हैं मामला इतना कंपीर हो चला है कि DGCA ने पैलोटों को उडान भरते समय और उतरते समय अतरिक्त सावधानी बरतने के निर्देश दिये देश में पहली बार DGCA को टिट परतने के लिए एक एडवाईजरी भी जारी करनी पड़ी है इसमें टिटी डलों की जानकारी मिलने पर उनके समूं के बीच से उडान नहीं भरने का आदेश दिया गया है दुर्ग के नौपदस कलेक्टर सर्वेश्वर भूरे आते ही एक्शन मोड पर आ गए हैं उन्होंने मुख्यमंत्री के ग्री ग्राम पाटन का दौरा किया और अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिये उन्होंने कहा कि मनरेगा के काम व्यापक इस तर पर सभी गाओं में चलेंगे इसके अलावा कॉरंटिंग सेंटर में इसके डेवलियक्मेंट का कार्य होगा पाटन शहर की सुन्दरता के लिए शहर को जोडने वाली सडके होंगे गुलमहर से गुलजार और डिवाइडर में अमलतास लगेंगे कलेक्टर ने SLRM सेंटर और यहां से लगा वो ठान भी देखा नगरपालिका निगम भिलाई शेतर अंतरगर कैम दो वाड एकिस वैकुंट धाम में भिलाई जिला दुर्ग के एक मात्र एक्टिव कोरोना पॉजिटिव पाए गए नागरी के घर के सौ मेटर के कंटेंटमेंट छेतर की परिदी में घर-घर सैनिटाइजिंग का कार युद्दिस तरपर प्रारम कर दिया गया है वैकुंट धाम दिवांगा गवन रोड के आसपास कोरोना पॉजिटिव मरीज के घर के सामने धुआ का छिड़काओ भी किया गया चक्तिसगड की राजधानी राइपूर सहिक मध्य चक्तिसगड दुर्ग धमतरी महासमुन में वीती राज गरत चमत के साथ बारिश हुई सुबह तक रिंजिम बारिश का सिलसला जारी रहा इससे नौत अपा की तपन से जन समाने को रहत मिली है 45 से 46 डिगरी तक पहुँच गए तापमान का ग्राफ गिरकर सुबह 30 डिगरी हो गया है राइपुरिस्थित मौसम विज्ञान केंदर के मौसम विज्ञानी आर के बैस ने बताया कि एक द्रोणी का पंजाब से उत्तर 36 गर्ड और दूसरा द्रोणी का विधर्प से तानमिल नाडो के बीच बनी हुई है इसके प्रभाव से कुछ स्थानों पर गर्ड चमक के साथ बारिश हो रही है अगले 24 गंटम में कुछ स्थानों पर आकाशी बिजली गिरने और गर्ड चमक के साथ बूंदा बोहमी होने की संभावना है